नमस्कार, स्वागत है आपका एक बार फिर से SAKSHAM ACADEMY के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे। और जैसा कि आप सभी को पता है कि संस्थान में हर सैटरडे के दिन एक टारगेट टेस्ट होता है, ठीक है। तो इस बार जो टॉपिक दिया गया था वो उत्तराखंड का था, तो इस बार जो टेस्ट हुआ था उत्तराखंड से संबंधित था, तो आज हम उसका सॉल्यूशन देखेंगे, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। आज आपके पास जो पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही सुमेलित नहीं है, ठीक है। तो कौन सा विकल्प है जो सही सुमेलित नहीं है, ठीक है। चलिए देखते हैं। ऑप्शन ए है तालेश्वर, तालेश्वर ताम्रपत्र की खोज 1915, ठीक है। तो ये ऑप्शन ए सही हो जाएगा। जो तालेश्वर ताम्रपत्र की खोज है ये 1915 में हुई थी और वाई आर गुप्ते के द्वारा इसकी खोज की गई थी, ठीक है। वाई आर गुप्ते के द्वारा, वाई आर गुप्ते के द्वारा इसकी खोज की गई थी। इसके अलावा ताम्रपत्रों के अनुसार पौरव वंश के संस्थापक विष्णुवर्मन थे, ठीक है। हमें इसमें चार पांच राजाओं के नाम मिलते हैं, उसमें हमें विष्णुवर्मन जो प्रथम है इसी को हम यहाँ पे संस्थापक मान लेते हैं, ठीक है। ताम्रपत्रों के अनुसार पौरव वंश की राजधानी ब्रह्मपुर थी, ठीक है। ताम्रपत्रों के अनुसार जो पौरव वंश की राजधानी थी ब्रह्मपुर थी, ये भी सही हो जाएगा, ठीक है। ब्रह्मपुर राज्य को हम, इसको हम पर्वताकार राज्य के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। जो पौरवों का राज्य था उसे पर्वताकार राज्य के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि इसकी जो भौगोलिक दशा थी वो कुछ इस टाइप से थी कि इसके चारों तरफ क्या थे, पर्वतों से ये घिरा हुआ भाग था, ठीक है। अगला ऑप्शन डी है हमारे पास, पौरव वंश के इष्ट देवता चित्रेश्वर स्वामी थे, तो ये आपका गलत हो जाएगा। इस प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा। पौरव वंश का इष्ट देवता चित्रेश्वर स्वामी नहीं, बल्कि इनका जो इष्ट देवता था वो बीरणेश्वर, बीरणेश्वर स्वामी थे, ठीक है। जो चित्रेश्वर है ये संबंधित है कुणिंदों से, और कुणिंदों की जब हम मुद्राएं देख रहे थे तो वहां पे हमने चित्रेश्वर प्रकार की मुद्राएं भी देखी थी, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न आपके पास है, निम्नलिखित में से कौन सा पौरवकालीन सेना का भाग नहीं है, ठीक है। तो पौरवकालीन जो सेना थी उसके बारे में बात करनी है, ठीक है। चलिए देखते हैं, जयनपति, ठीक है। तो जो पौरवकालीन जो सेना थी वहां पे जो जयनपति ये पद था, ये पद हमारा था <clears throat> पैदल सैनिक, ठीक है। जो पैदल सेना, <clears throat> जो पैदल सेना होती थी इसका जो प्रमुख होता था वो होता था जयनपति, ठीक है। इसके बाद हमारे पास है पीलूपति, ठीक है। ये अश्व सेना से संबंधित था, अश्व सेना का ये प्रमुख होता था, ठीक है। और इस सॉरी पीलूपति अश्व सेना नहीं बल्कि पीलूपति होता था गज सेना से संबंधित, ठीक है। गज सेना का ये गज सेना से संबंधित था पीलूपति, ठीक है। उसके बाद अश्वपति और दंडपासिक, तो जो दंडपासिक था ये सेना से संबंधित नहीं था, बल्कि जो दंडपासिक था ये पुलिस विभाग से दंडपासिक आपका पुलिस विभाग से संबंधित था, ठीक है। और अश्वपति जो था ये अश्व सेना का प्रमुख था, ठीक है। जो पौरवों की सेना थी और जो टोटल इनकी जो सेना थी, इनका जो सेना का प्रमुख होता था, सेना का प्रमुख हो जाता था, उसे कहते थे बलाध्यक्ष, बलाध्यक्ष कहते थे। गज सेना भी थी, अश्व सेना भी थी, पैदल सेना भी थी, ठीक है। ऐसा ही गुप्तों के समय हमें एक पद मिलता है महापीलुपति, ठीक है। महापीलुपति मिलता है गुप्तों के समय और ये हाथियों से या हाथियों की जो सेना थी इससे संबंधित था, ठीक है। तो इसीलिए हम महापी जो ये पीलूपति है इसे भी हम गज सेना से संबंधित मानते हैं। वैसे जो गज सेना का इनके समय जो मुख्य प्रमुख जो अधिकारी दिखाई मतलब देखने को मिलता है वो गजपति होता है, ठीक है। तो ये जो <clears throat> पीलूपति है इसे भी हम गज सेना से संबंधित मानेंगे, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न आपके पास है। अगला प्रश्न है, पौरवकालीन भूमि मापन की इकाइयों का सही आरोही क्रम है, ठीक है। तो ये भूमि मापन की सारी इकाइयां थी, जैसे कुल्यवापम, द्रोणवापम, खारीवापम, ठीक है। हमें इनका आरोही क्रम बताना है, तो इस प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन सी हो जाएगा आपका, द्रोणवापम, कुल्यवापम, खारीवापम, ठीक है। ये भूमि का भूमि मापन की इकाई थी, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न आपके पास है, निम्न में से कौन सा विकल्प सही सुमेलित है, ठीक है। तो सही सुमेलित है बताना है हमें। ऑप्शन ए, कत्यूरी राजवंश उत्तराखंड का पहला ऐतिहासिक राजवंश माना जाता है, ठीक है। देखो दो राजवंश हमारे पास है, एक कत्यूरी है जिसे हम पहला ऐतिहासिक राजवंश मानते हैं और एक कुणिंद है जिसे हम पहला ऐतिहासिक पहला राजनीतिक वंश माना जाता है, ठीक है। तो ऐतिहासिक वंश दे रखा है तो ऐतिहासिक हमारा कत्यूरी हो जाएगा, सही हो जाएगा। दूसरा है अभिलेखों के आधार पर कत्यूरी वंश का संस्थापक बसंत देव था, ठीक है। अभिलेखों के आधार पर, और जो इससे पहले जो दो बार प्रश्न आए हैं इससे संबंधित, तो वहां पे संस्थापक बसंत देव को माना गया है, ठीक है। तो जो संस्थापक हो जाएगा कत्यूरी वंश का वो बसंत देव हो जाएगा, ठीक है। वासुदेव को भी माना जाता है, लेकिन वो पौराणिक कथाओं, कहानियों, वहाँ किंवदंतियों में ही उसका वर्णन मिलता है, ठीक है। कत्यूरी राजाओं की शीतकालीन राजधानी ढिकुली थी, बिल्कुल सही है, ढिकुली नगर इनकी शीतकालीन राजधानी थी। इनकी जो प्रारंभिक राजधानी थी वो कार्तिकेयपुर थी, ठीक है। कंडारा ताम्रपत्र का संबंध ललित सूरदेव से है, ठीक है। तो कंडारा जो ताम्रपत्र है इसका संबंध ललित सूरदेव से है और ललित सूरदेव हमारा सर्वाधिक ताम्रपत्र भी इसी के हमें प्राप्त हुए हैं, सर्वाधिक ताम्रपत्र इसी के प्राप्त हुए हैं। और ललित सूर को <clears throat> जो ये ताम्रपत्र का जो लेखन का कार्य किया था, लेखन कार्य ये किया था गंगभद्र ने, गंगभद्र ने, ठीक है। तो इस हिसाब से जो आपका आंसर बन जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन डी, ए एक दो तीन चार, यानी सभी कथन सही है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न आपके पास।
ठीक है, अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही सुमेलित है? ठीक है, तो हमें बताना है कौन सा सही सुमेलित है। ठीक है, चलिए देखते हैं। जोशीमठ के नरसिंह मंदिर का निर्माण त्रिभुवन राजदेव ने। ठीक है, तो ये गलत हो जाएगा आपका, सही बताना है हमें। तो <clears throat> जो जोशीमठ का ये नरसिंह मंदिर है ये त्रिभुवन राज ने नहीं बल्कि बसंत देव जो संस्थापक है बसंत देव, इन्होंने जोशीमठ नरसिंह मंदिर का निर्माण किया था और इन्होंने यहाँ पे शरणेश्वर नामक गांव वैष्णवों को पूजा प्रबंध के लिए दान भी दिया था। ठीक है, और संस्थापक भी कौन है? कत्यूरियों के <clears throat> संस्थापक भी है बसंत देव। और अगर आ जाएगा कत्यूरी शब्द, जो ये कत्यूरी शब्द था ये सबसे पहले किसने, <clears throat> कत्यूरी शब्द किसने दिया सर्वप्रथम या कब किसने प्रयोग किया था, तो इसका आंसर हो जाएगा एटकिंसन ने। सबसे पहले प्रयोग किया था कत्यूरी शब्द का एटकिंसन ने। ठीक है, दूसरा हमारे पास है लकुलिश नटराज नवदुर्गा का निर्माण किसने किया था। ठीक है, तो यहाँ पे मतलब जो ये निर्माण कर रखा है, ये जो ये मंदिर है, इनका निर्माण निम्बरदेव ने नहीं बल्कि इनका निर्माण किया था इष्ट देवगण ने, इष्ट देवगण ने। ठीक है, जो ये निम्बरदेव है इसने जागेश्वर में विमान मंदिरों का, विमान मंदिरों का निर्माण किया और इष्टदेवगण ने लकुलेश नटराज नवदुर्गा मंदिरों का निर्माण किया था। ठीक है, विष्णु के बारह अवतार से तुलना ललित सूरदेव की, तो ये भी आपका सही हो जाएगा। ठीक है, विष्णु का बारह अवतार से तुलना। ठीक है, तो इस प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन सी हो जाएगा, बारह अवतार से तुलना की गई है ललित सूरदेव की। ठीक है, मग्न धरती के उद्धार के लिए बारह अवतार के समान इनकी तुलना की गई ललित सूरदेव की। और अगला हमारे पास जो ऑप्शन डी है, शंकराचार्य का उत्तराखंड में आगमन। तो शंकराचार्य जी का जो उत्तराखंड में आगमन होता है वो भूदेव के समय नहीं बल्कि इष्टदेवगण, इष्टदेवगण के समय होती है। भूदेव को शिलालेखों में राजाओं का राजा कहा जाता है, राजाओं का राजा कहा जाता है। इसके अलावा परम ब्राह्मण, परम ब्राह्मण भक्त तथा बुद्ध श्रमण शत्रु, बुद्ध श्रमण शत्रु इसकी उपाधि हमें देखने को मिलती है भूदेव की। इष्टदेवगण के समय उत्तराखंड में शंकराचार्य का आगमन हुआ था और इष्टदेवगण यह उत्तराखंड में, उत्तराखंड को एक सूत्र में बांधने का जो कार्य किया था, एक सूत्र में बांधने का प्रयास किया। ठीक है, इष्टदेवगण ने उत्तराखंड को एक सूत्र में बांधने का प्रयास किया। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न आपके पास।
अगला प्रश्न आपके पास है, कार्तिकेयपुर राजाओं के समय भागीरथी तथा अलकनंदा नदी के बीच की घाटी वाला जो क्षेत्र था वो क्या कहलाता था? ठीक है, तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, अंतरंग विषय। अंतरंग विषय कहा जाता था भागीरथी तथा अलकनंदा की जो बीच वाला घाटी वाला जो क्षेत्र था उसे। देखते हैं ऑप्शन ए को देखते हैं, टंकणपुर विषय। तो जो ये टंकणपुर विषय होता था ये होता था हमारा अलकनंदा प्लस भागीरथी, ठीक है, अलकनंदा और भागीरथी का जो संगम क्षेत्र होता था इसके जो ऊपर वाला स्थान, ऊपर वाला क्षेत्र, ठीक है, तो अलकनंदा और भागीरथी के ऊपर वाला क्षेत्र जो होता था उसे हम टंकणपुर विषय कहते थे। कार्तिकेयपुर विषय की बात करें तो ये कत्यूर घाटी में पड़ता था। कत्यूर घाटी में अगर हम यहाँ पे देखेंगे कि जो गोमती नदी है, गोमती नदी से जोशीमठ तक का जो क्षेत्र था, जोशीमठ, जोशीमठ तक का जो क्षेत्र था, इस क्षेत्र को कार्तिकेयपुर विषय कहा जाता था। ऐसाल विषय की अगर बात करें तो यमुना, यमुना व भागीरथी, यमुना और भागीरथी नदी के जो मध्य की जो घाटी, मध्य घाटी वाला जो क्षेत्र है, यमुना और भागीरथी के मध्य जो घाटी है उस क्षेत्र को ऐसाल विषय कहा जाता है। ठीक है, और ये कत्यूरी जो साम्राज्य जो विस्तृत था ये सारे विषयों में विस्तृत था। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न आपके पास। अगला जो प्रश्न है, कत्यूरी काल में निवास स्थान के आसपास की भूमि कहलाती थी। ठीक है, तो निवास स्थान की जो आसपास की भूमि है, इस प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा निवास स्थान के आसपास की भूमि शरण कहलाती थी। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा। अगर हम बात करें कारमांत की, तो कारमांत हो जाएगी आपकी ऐसी भूमि जहां खनिज संसाधन मिलते हो, जहां खनिज संसाधन की उपलब्धता हो। अगर हम बात करें पल्लिका की, तो ये गांवों की भूमि होती थी, गांवों की भूमि होती थी। अगर बात करें बिरती की, तो बिरती हो जाती थी आपकी निजी भूमि। ठीक है, बिरती आपकी निजी भूमि हो जाती थी। और जो ये शरण भूमि होती थी, ये निवास स्थान के पास वाली जो भूमि होती थी वो शरण भूमि होती थी। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न आपके पास है। अगला प्रश्न है, कत्यूरी कालीन दर्रों की रक्षा करने वाला अधिकारी कहलाता था। ठीक है, तो दर्रों की, या हम इसे कहते हैं, इसे कहते हैं हम गिरिद्वार। ठीक है, दर्रों और गिरिद्वारों की रक्षा करने वाला जो अधिकारी होता था कत्यूरी काल में वो होता था घटपाल। ठीक है, फिर हम ऑप्शन ए में जाएंगे तो जो हमारा इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा सी हो जाएगा। और अगर हम वर्मपाल को देखें तो जो वर्मपाल होता था ये सड़क व्यापारी, सड़क व्यापारी व राहगीरों राहगीरों का मतलब जो राहगीर होते थे उनका रक्षक, ठीक है, उनकी रक्षा करता था वर्मपाल, ठीक है। अगर <clears throat> नरपति की बात करें तो नदी घाटों का अधिकारी हो जाता था, नदी घाटों का अधिकारी हो जाता था। और अगर हम कोटपाल की बात करें तो यह दुर्गों ऑब्लिक किलों का अधिकारी, ठीक है, दुर्गों ऑब्लिक किलों का अधिकारी होता था। जो वर्मपाल है सड़क व्यापारी राहगीरों का रक्षक, नरपति नदी घाटों का अधिकारी होता था और कोटपाल जो होता था ये दुर्गों और किलों का अधिकारी कत्यूरी काल में होता था। इसके अलावा जो कोट होता था, जो कोट होता था राजा के निवास को कत्यूरी काल में, राजा का निवास, ठीक है, राजा का निवास को कत्यूरी काल में कोट कहा जाता था और इससे संबंधित जो अधिकारी होता था वो कोटाधिकरण होता था, कोटाधिकरण नामक अधिकारी इससे संबंधित होता था, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न आपके पास है, निम्नलिखित में से कौन सा मध्यकालीन कत्यूरियों के संबंध में सही नहीं है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। ऑप्शन ये है, कत्यूरी दानपुर शाखा का अंतिम राजा सुकालदेव था, ठीक है, तो ये बिल्कुल सही हो जाएगा। दानपुर शाखा का जो अंतिम राजा था वो सुकालदेव था। उसके बाद ऑप्शन बी है, डोटी शासक ने की स्थापना निरंजन देव के द्वारा की गई थी, ये भी ठीक हो जाएगा। उसके बाद है अस्कोट के पाल राजाओं की, पाल राजाओं को रजवार कहा जाता था, ये भी ठीक हो जाएगा। ऑप्शन डी हम देखते हैं, पाली शाखा की राजधानी उदयपुर कोट में थी, तो ये गलत हो जाएगा और इस प्रश्न का जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा, क्योंकि पाली राज जो शाखा थी, कत्यूरियों की पाली जो शाखा थी, इसकी राजधानी उदयपुर नहीं थी, बल्कि इसकी राजधानी थी द्वाराहाट, ठीक है। और जो ये उदयपुर ये राजधानी थी, ये जो इनकी सौर शाखा थी, शोर शाखा थी, इस शोर शाखा की राजधानी थी उदयपुर। और इस शोर शाखा की एक शीतकालीन जो राजधानी थी वो थी बिलोर कोट में, ठीक है, बिलोर कोट में। यहाँ पे रजवार शब्द आया है। रजवार शब्द हम पंवार वंश में जो जगतपाल है, इनका जो ताम्रपत्र मिला है जगतपाल, वहां पे रजवार शब्द का वर्णन किया गया है और कत्यूरियों में रज, रजवार राजकुमारों के लिए रजवार शब्द का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न आपके पास है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही सुमेलित है, ठीक है। चलिए देखते हैं। कालू तड़ागी की सहायता से दोणकोट के रावत राजा को पराजित किया सोमचंद ने, ठीक है। तो सोमचंद चंदवंश का पहला शासक था और इसका जो आ, सेनापति था वो कालू तड़ागी था और इसकी सहायता से सबसे पहले जब इसने अपना साम्राज्य विस्तार किया तो रावत राजा था दोणकोट का, इसको हराया था, ठीक है। तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा। इसके बाद राजा सोपाल को पराजित करके पुनः चंद वंश की स्थापना थोरचंद ने की। तो थोरचंद ने सोपाल को हराकर इसने नहीं बल्कि ये की थी राजा वीरचंद ने। ठीक है, बीणाचंद के समय पे यहाँ पे खसों का अधिकार हो गया था और उसके बाद खस राजा सोपाल को हराकर वीरचंद ने यहाँ पे फिर से चंद वंश की स्थापना कर दी थी। ठीक है, तो <clears throat> इसके बाद है अशोक चल के विषय में जानकारी मिलती है चंपावत के बालेश्वर मंदिर के ताम्रपत्र से। ठीक है, तो ये भी गलत हो जाएगा। चौगरखा के बिजू पडियार को हराकर कीर्ति स्तंभ की स्थापना अभयचंद ने की थी, तो ये सही हो जाएगा। और इस प्रश्न का जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन बी एक और चार। ठीक है, अब हम बात करते हैं अशोक चल के बारे में। तो जो अशोक चल के विषय में हमें जानकारी प्राप्त होती है वो होती है गोपेश्वर त्रिशूल लेख से और बाड़ाहाट, बाड़ाहाट त्रिशूल लेख से। ठीक है, बालेश्वर मंदिर से जो हमें ताम्रपत्र मिला है यहां से हमें कराचल देव के विषय में जानकारी प्राप्त होती है, कराचल देव के विषय में। ठीक है, कराचल देव के विषय में जानकारी प्राप्त होती है। ठीक है, तो इस हिसाब से इस प्रश्न का जो आंसर होगा वो ऑप्शन बी होगा, एक और चार सही। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न आपके पास, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही सुमेलित है? ठीक है, है और नहीं है का विशेष ध्यान रखना है। ठीक है, इससे कई बार प्रश्न गलत हो जाते हैं, तो कौन सा प्रश्न, कौन सा विकल्प सही सुमेलित है, चलिए देखते हैं। पहला हमारे पास है छकाता प्रज्ञा। छकाता प्रज्ञे को चंद राज्य में मिलाया तथा भीमताल में किले का निर्माण करवाया। ठीक है, तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा, क्योंकि जो त्रिलोकचंद है जब इसने अपना साम्राज्य विस्तार किया तो इसने अपनी पश्चिमी सीमा को सुरक्षित करने की दृष्टि से जो भीमताल वाला क्षेत्र है इसे चंद राज्य में मिलाया और वहां पर एक किले का निर्माण किया। ठीक है, फिर ऑप्शन बी है, दूसरा है हमारे पास नीलू कठायत की हत्या भीष्मचंद ने की, तो ये गलत हो जाएगा। नीलू कठायत की हत्या भीष्मचंद ने नहीं की थी, बल्कि गरुड़ ज्ञानचंद ने इसकी हत्या की थी। गरुड़ ज्ञानचंद ने इसकी हत्या की थी। इसका ही सेनापति था और इसके समय एक दूसरा सरदार रहता था जस्सा कमलेखी, और जस्सा कमलेखी के कहने पर और उसे राजा को भ्रमित कर दिया था कि नीलू कठायत अब राजा बनना चाहता है, इसलिए इसने इसकी हत्या करवा दी थी। ठीक है, तो ये गलत हो जाएगा। चंदवंश में सर्वाधिक कार्यकाल गरुड़ ज्ञानचंद का रहा, तो जो सर्वाधिक कार्यकाल रहा वो गरुड़ ज्ञानचंद का रहा। सीरा में डुंगरा बसेड़ा को अपना सामंत नियुक्त किया भारती चंद ने। ठीक है, तो भारती चंद ने जब सीरा विजय की थी और भारती चंद चंदवंश का पहला पहला स्वतंत्र शासक था, स्वतंत्र शासक था। इसने 12 वर्षों तक डोटी शासक के साथ युद्ध किया, ठीक है। और उसके बाद जब इसने सिरा वाला क्षेत्र जीत लिया तो वहाँ पे डुंगरा बसेड़ा को अपना सामंत नियुक्त किया, ठीक है। तो इस हिसाब से जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, 1, 3 और 4 सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न आपके पास है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सुमेलित नहीं है? ठीक है, नहीं है बताना है। तो पहला है बालेश्वर मंदिर का निर्माण उद्यान चंद ने किया था, तो बिल्कुल सही बात है, उद्यान चंद ने किया था। जब इसके दादा गरुड़ ज्ञान चंद ने नीलू कठायत की हत्या की थी तो उस हत्या के उससे मतलब ये उद्यान चंद को काफ़ी आत्मग्लानि महसूस होती थी, इसके लिए इन्होंने प्रजाहित में बहुत सारे कार्य किए। तो बालेश्वर मंदिर का निर्माण उद्यान चंद ने किया था। डोटी के कुंवर नागमल की हत्या भारती चंद ने की, नहीं, भारती चंद पहला स्वतंत्र शासक था। इसके समय जो <clears throat> शासक थे वो यक्षमल, यक्षमल जयमल थे, ठीक है। इसने डोटी शासक को हराकर वहां पे अपनी सत्ता स्थापित करके उन्हें अपना करद बनाया था। लेकिन जैसी भारती चंद की मृत्यु हुई तो डोटी में नागमल ने विद्रोह कर दिया था और इस विद्रोह का दबाया था रत्नचंद ने। तो इसकी जो हत्या की थी डोटी शासक नागमल की हत्या वो रतनचंद ने की थी। रतनचंद के समय सोर क्षेत्र में बंदोबस्ती अधिकारी जैंदा किराल थे, तो ये बिल्कुल सही हो जाएगा। और अजयपाल को युद्ध में जो पराजित किया था वो रुद्रचंद ने किया था, नहीं रुद्रचंद ने नहीं बल्कि ये किया था कीर्तिचंद ने। और इसका जो वर्णन मिलता है हमें वो वर्णन मिलता है रामायण, रामायण प्रदीप में, ठीक है। रामायण प्रदीप नामक ग्रंथ में हमें इसका वर्णन मिलता है। हालांकि इसमें नाम का उल्लेख नहीं है, नाम का कोई उल्लेख नहीं किया गया है कि ये कीर्तिचंद था, सिर्फ चंद वंश के बारे में बताया गया, ठीक है। तो हमें बताना नहीं है, ठीक है, सुमेलित नहीं है। तो इसमें सुमेलित एक तो 4 नहीं था और एक हमारे पास 2 नहीं था, तो आंसर हो जाएगा आपका 2 और 4, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न आपके पास है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प बालो कल्याण चंद से संबंधित नहीं है? ठीक है, तो बालो कल्याण चंद से संबंधित कौन सा विकल्प सही नहीं है? चंपावत से अल्मोड़ा राजधानी स्थानांतरित की, तो बिल्कुल ये सही हो जाएगा, ठीक है। <clears throat> इसके बाद मणकोटी राज्य को चंद राज्य में मिलाया, तो बिल्कुल सही है। गंगोली हाट में जो गंगोली हाट वाला क्षेत्र था, इस गंगोली हाट वाले क्षेत्र में एक राजवंश था मणकोटी राजवंश, मणकोटी राजवंश, इसकी स्थापना की थी कर्मचंद ने। और यहाँ पे राजा था इस समय, इसके समकालीन जो था नारायण चंद। नारायण चंद के समय उत्प्रेती मंत्रियों का, इस राजा का उत्प्रेती, जो दरबार में उत्प्रेती मंत्री होते हैं उससे विवाद हो जाता है और वो षड्यंत्र से उत्प्रेती मंत्री नारायण चंद को हत्या करवा, नारायण चंद की हत्या करवा देते। हत्या करवाने के बाद हत्या करवाने के बाद बालो कल्याण चंद क्या करता है, इन उत्प्रेती मंत्रियों को अपने दरबार में शामिल करता है और यहाँ इन्हें उच्च उच्च पदों पर नियुक्त करता है और इसके अलावा जो गंगोली हाट का जो मणकोटी वंश था उसे चंद राज्य में शामिल कर देता है। ठीक है, तो ऑप्शन ए भी आपका सही हो जाएगा, बी भी सही हो जाएगा। नैल पोखर तथा लाल मंडी का किला, ठीक है, लाल मंडी का किला बालो कल्याण चंद ने बनाया था जिसे फोर्ट मोयरा के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, ये भी सही हो जाएगा। अल्मोड़ा में खगमरा कोट की स्थापना, तो खगमरा कोट की स्थापना बालो कल्याण चंद ने नहीं की थी, बल्कि खगमरा कोट की जो स्थापना की थी वो भीष्म चंद के द्वारा की गई थी। ठीक है, भीष्म चंद के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। तो इस प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न आपके पास है। ठीक है, अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही सुमेलित है? ग्वालदम का युद्ध रुद्रचंद और बलभद्र शाह के मध्य होता है, तो ये युद्ध पंद्रह सौ इक्यासी वाल्टन के अनुसार और पंद्रह सौ नब्बे इक्यानबे शिव प्रसाद डबराल के अनुसार रुद्रचंद और बलभद्र शाह के मध्य होता है। इसमें रुद्रचंद का सेनापति पुरुषवंत मारा जाता है। इसके बाद छ्योड़ी तथा छ्योड़ा की नियुक्ति रुद्रचंद के द्वारा होती है, ये भी सही हो जाएगा। सीरा विजय के उपलक्ष्य में शिव मंदिर का निर्माण करवाया था, ठीक है, तो सीरा विजय के उपलक्ष्य में बालो कल्याण चंद ने सीरा विजय का नहीं, शिव मंदिर का निर्माण नहीं, बल्कि रुद्रचंद ने सिरा मंदिर का, शिव मंदिर का निर्माण किया था। और जो अल्मोड़ा में वीनो और रामगंगा के <clears throat> मध्य में जो मंदिर है, वृद्ध केदार नामक मंदिर है, उसका निर्माण रुद्रचंद के द्वारा करवाया गया था। पुरुषोत्तम पंत वीरगति को प्राप्त हुआ था बैजनाथ के युद्ध में, नहीं, बैजनाथ के युद्ध में इसने कैंतुरा राजा था सुकालदेव, उसकी हत्या की थी रुद्रचंद ने। ठीक है, क्योंकि सुकालदेव ग्वालदम के युद्ध में या बदानगढ़ के युद्ध में रुद्रचंद का, सॉरी बलभद्र शाह का साथ देता है। तो इस हिसाब से हमें बताना है कौन सा सही सुमेलित है। तो ऑप्शन एक सही सुमेलित है, ऑप्शन <clears throat> दूसरा भी सही सुमेलित है, तीसरा गलत है, चौथा गलत है। तो इसका जो आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन ए, फर्स्ट और सेकंड। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न आपके पास है, निम्नलिखित में से किसके द्वारा बागेश्वर में बागनाथ तथा लक्ष्मी नारायण मंदिर का निर्माण किया गया था? ठीक है, तो बागेश्वर में बागनाथ मंदिर आदि का जो जीर्णोद्धार वगैरह करवाया गया था, ये सब करवाया गया था ऑप्शन सी लक्ष्मीचंद के द्वारा। ठीक है, लक्ष्मीचंद एक महान निर्माता शासक था, इसने बहुत सारे बावड़ियों और नौलों का निर्माण भी करवाया था। इसके अलावा इसका जो बड़ा भाई था शक्ति गुसाई, शक्ति गुसाई, इसे चंदवंश का, चंदवंश का धृतराष्ट्र भी कहा जाता है, धृतराष्ट्र भी कहा जाता है। यह प्रशासनिक व्यवस्था, प्रशासनिक व्यवस्था देखता था इस समय। ठीक है, इनकी अगर प्रशासनिक व्यवस्था में हम देखें तो इन्होंने न्यायावली, न्यायावली, बिष्टावली नामक कचहरियाँ, बिष्टावली नामक कचहरियाँ बनाई, न्यायावली बिष्टावली नामक कचहरियाँ बनाई। इसके अलावा इन्होंने रेखा भूमि व्यवस्था, रैका भूमि व्यवस्था को अपनाया। लक्ष्मीचंद ने सीमा सूचक पत्थर लगाए, सीमा सूचक पत्थर लगाए, सीमाओं में <clears throat> ऐसे पत्थर लगाए, मतलब बाउंड्री वाउंड्री सेट की अपने। इसके अलावा इसने अपने लक्ष्मीचंद ने अपने कार्यालय, अपने राज्य में बंदोबस्ती कार्यालय भी खोला, बंदोबस्ती कार्यालय भी खोला। और गढ़वाल में इसने आठ बार आक्रमण किया था और सातवें आक्रमण में जो पैनोगढ़ या पैनगढ़ का दुर्ग आक्रमण था वहीं पे इसका जो नाम पड़ता है लखुली बिराली पड़ता है। और जिस गढ़ से आक्रमण कर रहा था उस गढ़ <clears throat> उस गढ़ का नाम पड़ा सियालबुंगा या गीदड़गढ़। ठीक है, रुद्रचंद, रुद्रचंद ये अकबर का समकालीन था। ठीक है, इसने संस्कृत के प्रचार प्रसार के हेतु कई कार्य किए थे। अपने यहाँ के राज्य के युवाओं को संस्कृत पढ़ने के लिए काशी वाराणसी में भेजा। इसके अलावा इसने अल्मोड़ा में भी संस्कृत विद्यालय की स्थापना की। अकबर का ये समकालीन था। नागौर लड़ाई में इसने अकबर का साथ दिया था। सीरा विजय की थी, सीरा विजय की थी। इसके अलावा इसने पुरुष पंथ को, पुरुष पंथ को ग्वालदम युद्ध, ग्वालदम युद्ध या ग्वालदम अभियान के लिए भेजा था। ठीक है, त्रिमलचंद ने, त्रिमलचंद के समय हम देखते हैं इसने गढ़वाल का जो शासक था महीपति शाह, इसके साथ इसने युद्ध लड़ा था। ठीक है, महीपति शाह की जोर जबरदस्ती के कारण तिरमलचंद ने युद्ध लड़ा था। और तिरमलचंद ऐसा पहला चंद वंश का ऐसा पहला शासक था जिसने गढ़वाल में श्याम शाह के दरबार में शरण ली थी। ठीक है, चलो अगला प्रश्न आपका, किस चंद शासक के काल में राज्य कर्मचारियों को सरदार, फौजदार, नेगी में विभाजित किया गया था? ठीक है, तो जैसे ही अभी हमने देखा था लक्ष्मीचंद, ठीक है, तो इस प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा लक्ष्मीचंद। इन्होंने जैसे अपना भू व्यवस्था की थी और बीसी नामक भूमि व्यवस्था इन्होंने अपनाई थी। ठीक है, बीसी भू व्यवस्था, भू व्यवस्था, ठीक है, ये अपनाई थी, बाद में ब्रिटिशों ने भी अपनाई थी। इसके तहत इन्होंने क्या किया, जैसे सरदार, बड़े अधिकारी, ये सैन्य अधिकारी और नेगी जो होते थे छोटे अधिकारी, इन अधिकारियों की इन्होंने नियुक्ति की थी लक्ष्मीचंद के समय। और इनकी जो राजस्व व्यवस्था थी लक्ष्मीचंद की, लक्ष्मीचंद के समय जो राजस्व व्यवस्था थी वो रैका राजस्व व्यवस्था पर आधारित थी। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही सुमेलित है? ठीक है, पांडे खोला कबीना में बागानों का निर्माण बालो कल्याण चंद ने, तो ये गलत हो जाएगा। जो ये निर्माण किया था ये लक्ष्मीचंद ने किया था, लक्ष्मीचंद ने किया था। क्षय रोग की मृत्यु, क्षय रोग के कारण मृत्यु, ठीक है, तो क्षय रोग के कारण जो मृत्यु हुई थी ये दिलीप चंद की हुई थी, दिलीप चंद की हुई थी। और जो विजय चंद थी इसकी हत्या करवाई गई थी। जो त्रिमूर्ति थी, त्रिमूर्ति थे इसके दरबार में, ये थोड़ा विलासी प्रवृत्ति का शासक था, इसलिए इसके समय में जो सरदार थे सकराम कार्की, विनायक भट्ट और पीरू गुसाई, इन्हीं को सम्मिलित रूप से त्रिमूर्ति कहा जाता था। इन्होंने नशे में धुत राजा की विजय चंद की हत्या करवा दी थी। ठीक है, काकुआ मोड़ का युद्ध, काकुआ मोड़ का युद्ध विजय चंद वो महीपति शाह। ठीक है, काकुआ मोड़ तो ये विजय चंद नहीं बल्कि यहाँ पे त्रिमल चंद आ जाएगा। ठीक है, त्रिमल चंद और महीपति शाह। ठीक है, फिर है बनवारी दास सेनापति था महीपति शाह का। तो इस प्रश्न में हमें बताना है कौन सा विकल्प सही सुमेलित है। तो इसमें सही सुमेलित हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, बनवारी दास जो सेनापति था वो महीपति शाह का था। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न आपके पास है, निम्नलिखित में से कौन बाज बहादुर चंद के संबंध में सही है? ठीक है, तो बाज बहादुर चंद के संबंध में कौन सही है? बाज बहादुर चंद ने बदानगढ़ से नंदा देवी की मूर्ति अल्मोड़ा के मल्ला महल में स्थापित की थी। ठीक है, तो ये सही है। पनेरू, फुलेरिया, मठपाल और हरबोला नामक नवीन पदों का सृजन किया था, ये भी सही है क्योंकि मुगलों को खुश करने के चक्कर में इसने इन पदों को, मतलब अपना जो दरबार है वो मुगल दरबार के अनुरूप इसने ढालने की कोशिश की थी। ठीक है, औरंगजेब के खुश करने के लिए, औरंगजेब को खुश करने के लिए चंद राज्य में जजिया कर लगाया था। ठीक है, चंद राज्य में जजिया कर लगाया था, चंद राज्य में जजिया कर लगाया था। तो ठीक है, तो ये बिल्कुल सही है। जो बाज बहादुर चंद है इसे बहादुर की उपाधि ये भी शाहजहां के द्वारा दी गई थी। इसने जो गढ़वाल आक्रमण था मुगलों का उसमें भी मुगलों का साथ दिया था। तो इस हिसाब से तीनों सही है और इस प्रश्न का जो हमारा आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन डी, एक दो तीन सही। ठीक है, तीनों सही है। अगला प्रश्न आपके पास है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही सुमेलित है? ठीक है, हुणिया या तिब्बती व्यापारियों पर सिर, सिरती वो फेटांकर लक्ष्मीचंद। ठीक है, तो ये <clears throat> सही सुमेलित नहीं हो जाएगा क्योंकि ये हो जाएगा हमारा बाज बहादुर चंद। ठीक है, इसके बाद है थल में एक हथिया देवाल, ये बाज बहादुर चंद हो जाएगा। गढ़वाल की जॉन ऑफ आर्क कर्णावती, तो गढ़वाल की जॉन ऑफ आर्क कर्णावती नहीं बल्कि ये कहा जाता है हमारा तीलू रौतेली को। ठीक है, तीलू रौतेली को कहा जाता है। कर्णावती को नाकटी रानी कहा जाता है, नाकटी रानी कहा जाता है और नाकटी रानी कहा इन्हें शिव प्रसाद डबराल ने। ठीक है, शिव प्रसाद डबराल ने। गडियूड़ा ताम्रपत्र का संबंध भारती चंद से, तो ये भी गलत हो जाएगा, तो ये हो जाएगा गडियूड़ा त्रिमल चंद से।
ठीक है, तो इस प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन बी। ठीक है, एक हथिया देवल बाज बहादुर चंद। ठीक है, अगला प्रश्न आपके पास है, उद्योतचंद के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है? ठीक है, मैसी साहू बदानगढ़ आक्रमण के दौरान वीरगति को प्राप्त हुआ, तो ये सही हो जाएगा। बलदेव जोशी उद्योतचंद का राजकवि था, तो ये गलत हो जाएगा। ये राजकवि नहीं था बल्कि ये राजवैद्य था उद्योतचंद का बलदेव जोशी। ठीक है, इसके अलावा ह्यू देवबा सोलह सौ छियानवे में डोटी अभियान के दौरान वीरगति, ये सोलह सौ छियानवे नहीं बल्कि सोलह सौ बयासी के दौरान डोटी अभियान में वीरगति को प्राप्त हुआ था। और देवपाल, ये भी गलत हो जाएगा, देवपाल उद्योतचंद की अनुपस्थिति में चंपावत पर इसने अधिकार किया था, ये सही हो जाएगा। और हमें बताना है सही नहीं है, तो इसमें दो और तीन इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न आपके पास है, निम्नलिखित में से किस मंदिर का निर्माण उद्योतचंद के द्वारा किया गया है? ठीक है, तो उद्योतचंद के द्वारा सैभैरव मंदिर, त्रिपुरा सुंदरी मंदिर, देवली का रंग महल और दसों का छाजा, एक दो तीन चार ऑप्शन डी, ये सारे मंदिरों का निर्माण उद्योतचंद के द्वारा ही किया गया था। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न आपके पास है। ठीक है, अगला प्रश्न आपके पास है, दुधोली का युद्ध किसके मध्य हुआ था? तो ये जो युद्ध हुआ था ये सत्रह सौ तीन में हुआ था और ये हुआ था हमारा ज्ञानचंद द्वितीय और फतेहपति शाह के मध्य, ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न आपके पास है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन जगतचंद के संबंध में सही नहीं है? ठीक है, जगतचंद के बारे में हमें बताना है कि कौन सा कथन सही है। ठीक है, तो जगतचंद ने हजार गायों का दान किया जिसे सहस्त्रदान कहा जा, गौ सहस्त्रदान कहा जाता है, तो ये सही है। जगतचंद के शासनकाल को चंद वंश का स्वर्णकाल कहा जाता है, ये भी सही है। जगतचंद ने जुआ पर कर लगवाया था, ये भी सही है। जगतचंद की मृत्यु शीतला नामक बीमारी से हुई थी, तो ये भी सही हो जाएगा। इस प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा एक दो तीन चार, यानी सारे कथन इसमें सही है। ठीक है, और जगतचंद के समय ही सत्रह सौ दस में फतेहपति शाह ने फतेहपति शाह ने कत्यूर घाटी में आक्रमण किया और यहाँ पे गटसारा गांव में अधिकार करने के बाद उसे बद्रीनाथ मंदिर को दान में दिया। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न आपके पास है, किस शासक के शासनकाल को गैंडागर्दी या बिष्ट राज के नाम से जाना जाता है? तो <clears throat> इस प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा अजीत चंद। अजीत चंद के शासनकाल को हम गैंडागर्दी के नाम से जानते हैं और कल्याण चंद ने इन गैंडागर्दी का गेंडा गेंडागर्दी का अंत किया था। कल्याण चंद ने इस गेंडागर्दी का अंत किया था। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न आपके पास है, निम्नलिखित में से कौन सी घटना कल्याण चंद से संबंधित नहीं है? ठीक है, तो पहला रोहिला आक्रमण, ठीक है, तो पहला रोहिला आक्रमण भी होता है इसी के समय। ठीक है, अली मोहम्मद खां के नेतृत्व में।
ठीक है, फिर दूनागिरी का युद्ध होता है सत्रह सौ तैतालीस चौवालीस में, ठीक है, जिसमें गढ़वाल और कुमाऊं की सेना एक साथ लड़ती है और <clears throat> हैमिल्टन ने इस युद्ध का वर्णन किया था। इसके बाद तीन लाख रुपए इसमें युद्ध व्यय लगता है, जिसमें प्रदीप शाह इसकी मदद करता है। ठीक है, अल्मोड़ा में चौमहला महल का निर्माण करवाया था, ये भी सही है। ठीक है, और कल्याण चंद्रोदयम की ग्रंथ की रचना की थी, ये भी सही है। तो इस प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन डी, एक दो तीन चार सब सही है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सा विकल्प सही सुमेलित है? ठीक है, तामा धौंड का युद्ध प्रदीप शाह और दीपचंद के मध्य। ठीक है, प्रदीप शाह और दीपचंद, वैसे मेन जो होता है वो शिवदेव जोशी के मध्य होता है। इस समय राजा तो दीपचंद रहता है, लेकिन जो संरक्षक रहता है ये शिवदेव जोशी रहता है। ठीक है, तो ऑप्शन ए भी आपका सही हो जाएगा। बाण नामक हथियार का प्रयोग दीपचंद की सेना ने किया था, ये भी सही है। चंद वंश का बैरम खां, दीपचंद को नहीं, चंद वंश का बैरम खां कहा जाता है शिवदेव जोशी को, शिवदेव जोशी को कहा जाता है। ठीक है, तो इस प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका एक और दो सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न आपके पास। अगला प्रश्न है, बगवाली पोखर के युद्ध में ललित शाह का सेनापति कौन था? ठीक है, तो बगवाली पोखर का जो युद्ध हुआ था इसमें जो ललित शाह का जो सेनापति था वो प्रेमपति खंडूड़ी था, ऑप्शन डी सही हो जाएगा। लाल सिंह मोहनचंद का भाई था शिवदेव जोशी, ये अभी हमने देखा था, ये दीपचंद, दीपचंद जो था उसका <clears throat> संरक्षक था। और इसके अलावा जो रामा खंडूड़ी और धरणी खंडूड़ी है ये प्रद्युमन शाह के समय थे और पराक्रम शाह के द्वारा इनकी हत्या करवा दी जाती है। ठीक है, चलो अगला प्रश्न आपके पास है, निम्नलिखित में से किसका संबंध प्रद्युमन चंद से संबंधित है? ठीक है, कपरौली का युद्ध, कपरौली का युद्ध अगर हम बात करें तो ये हुआ था आपका सत्रह सौ तिरासी चौरासी में हुआ था। ठीक है, सिरमौर का शासक जगत प्रकाश था, फतेहपति <clears throat> सॉरी जो ये जगत प्रकाश था, मौलाराम ने सलाह दी थी जैकिट शाह को कि आप जो सिरमौर का शासक है उनसे सहायता मांगो। उसके बाद सहायता मांगने जगत प्रकाश आया, इसने घमंड सिंह वगैरह को मारकर इसके बाद इन्होंने प्रद्युमन शाह, पराक्रम शाह और जो विजयराम नेगी थे इनको यहाँ से भगा दिया था। इसके बाद जोशियाणी कांड होता है सत्रह सौ पिचासी में, ठीक है, हर्षदेव जोशी के नेतृत्व में, ठीक है, प्रद्युमन चंद इस समय कुमाऊं के शासक होते हैं, हर्षदेव जोशी, वह प्रद्युमन चंद या प्रद्युमन शाह हर्षदेव जोशी के नेतृत्व में गढ़वाल में जोशियाणी कांड करवाते हैं सत्रह सौ पिचासी में। पाली गांव का जो युद्ध होता है ये सत्रह सौ छियासी में होता है, हर्षदेव जोशी, हर्षदेव जोशी और मोहन चंद, ठीक है, मोहन, मोहन चंद और उसका भाई लाल सिंह भी इसमें इसका साथ देता है। और फिर क्या होता है कि 1786 में गढ़वाल का शासक बन जाता है आपका प्रद्युमन शाह और हर्षदेव जोशी आ जाता है इसके शरण में, और फिर हर्षदेव जोशी से कुमाऊं पर आक्रमण करने को कहता है, लेकिन इसके प्रस्ताव को अस्वीकार कर देता है, ठीक है, और कुमाऊं पर अधिकार हो जाता है मोहन चंद का, ठीक है। इस, तो इसका सही आंसर हो जाएगा उपयुक्त सभी, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न आपके पास है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही सुमेलित है, ठीक है, तो मांगा नामक कर, ठीक है, तो मांगा नामक कर, जो ये मांगा नामक कर है ये हमें गोरखों के समय भी देखने को मिलता है और चंदों के समय भी देखने को मिलता है। अगर हम चंदों के समय की बात करें तो दीपचंद नहीं होगा बल्कि मोहन चंद हो जाएगा, ठीक है। और अगर हम गोरखों के समय बात करें तो जो पहला सूबा था जोगा मलसा, जोगा मलसा, ठीक है, पहला गोरखा जो सूबा था उस सूबा ने एक यहाँ पे भूमि बंदोबस्त करवाया था 1791 में और उसने मांगा नामा कर आरोपित करवाया था। मिट्टी का महादेव शिवचंद हो जाएगा, विजयचंद की हत्या माणिक बिष्ट और पूर्णमल ने की थी तो ये गलत हो जाएगा, ठीक है। गढ़वाल तथा कुमाऊं का शासन संभालने वाला राजा मोहन चंद नहीं हो जाएगा बल्कि ये प्रद्युमन चंद हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रश्न का जो सही सुमेलित था वो ऑप्शन बी है, मिट्टी का महादेव शिवचंद को कहा जाता है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न आपके पास, चंदकाल में परगने गरखे में विभाजित थे। चंदकाल में जो परगने थे वो गरखे में विभाजित थे, जिनका प्रशासन गरखा नेगी कहलाता था। गरखे गांव में विभाजित थे, जिनका मुख्य काली कुमाऊं, दारमा तथा जौहार में डैश डैश कहलाता था, ठीक है। तो ये कहलाता था, ये कहलाता था आपका बूढ़ा, ठीक है। जो पदान होता था ये आनुवंशिक होता था, आनुवंशिक पद, आनुवंशिक पद था इस समय चंदकाल में, ठीक है। जो कोटाल होता था ये पदान के लिए लेखक का कार्य करता था, लेखक का कार्य करता था। और जो ये पदान होता था ये पुलिस का कार्य भी यही संभालता था, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न आपके पास है, निम्नलिखित में से कौन सा कर सड़कों की मरम्मत हेतु दिए कर, कौन सा कर सड़कों की मरम्मत हेतु दिए कर कौन सा था, ठीक है। तो इसमें जो सड़कों की देख मतलब, अ, सड़कों की मरम्मत के लिए दिया जाता था, ये दिया जाता था हिलियानी अधूल कर, ठीक है। सावली या रताउंगली कर की अगर हम बात करें तो ये लेखक वर्ग पर था, लेखक वर्ग पर था। बैकर और सिरती कर ये अनाज कर था, ये अनाज कर होता था। रौलिया देवलिया कर की बात अगर हम करें तो ये जो देवी देवता होते थे, देवी देवता की पूजा हेतु, मतलब देवी देवताओं का कोई अनुष्ठान करना है तो उसके लिए रौलिया देवलिया नामक कर वसूला जाता था। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न आपके पास है। चंदकालीन सयाना को अनाज के रूप में दिया जाने वाला दस्तूर था, तो इस प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन ए हो जाएगा, डाला नामक कर उसे दिया जाता था। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न आपके पास है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही सुमेलित है? ठीक है, सही सुमेलित है। चांदपुरगढ़ कनकपाल की प्रारंभिक राजधानी थी, तो ये सही हो जाएगा आपका। सकंड गांव सुरतीपाल का विष्णु विष्णु मूर्ति पीठिका लेख मिला है, सकंड गांव में सुरतीपाल का विष्णु मूर्ति पीठिका लेख मिला है, ये भी सही हो जाएगा। धार शिलालेख लखनदेव पाल का शिलालेख है, तो ये आपका गलत हो जाएगा, ये लखनदेव पाल का नहीं बल्कि अनंतपाल द्वितीय का है, और अनंतपाल द्वितीय को हम मुकुंद देव के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, अजयपाल नरवीर सिंह कंडारी को पराजित किया था, तो ये दुगम देश का गढ़पति था, दुगम देश का गढ़पति था। ठीक है, कंडारागढ़ था रुद्रप्रयाग में, कंडारागढ़ का जो गढ़पति था नरवीर सिंह कंडारी, इसको अजयपाल ने पराजित किया था। ठीक है, तो हमें बताना है सही सुमेलित है, तो सही सुमेलित हो जाएगा पहला भी आपका, ये भी सही सुमेलित है, ये भी सही सुमेलित है और ये भी सही सुमेलित है, तो ये हो जाएगा एक दो चार, तो ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा, एक दो चार सही है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न आपके पास है, किस चंद शासक ने देवलगढ़ में एक राजमहल का निर्माण किया तथा महल के अंदर कुल देवी राजराजेश्वरी की स्थापना की थी? तो ये अजयपाल ने जब यहाँ पे अपनी राजधानी वगैरह स्थानांतरित किया की थी, तो उसके बाद यहाँ पे एक महल बनाया था, राजराजेश्वरी मंदिर का निर्माण करवाया था, गौरजा देवी मंदिर का भी निर्माण करवाया था श्रीनगर में। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न आपके पास है, भोट प्रदेश पर असफल आक्रमण करने वाला प्रथम शासक कौन था? ठीक है, देखो पहला प्रश्न ये आता है कि भोट तिब्बत पर आक्रमण करने वाला पहला शासक, तो पहला शासक आ जाएगा विजयपाल। लेकिन विजयपाल का जो अभियान था, इस अभियान को कवि देवराज कहते हैं कि ये जो अभियान था ये असफल था। ठीक है, तो यहाँ पे पूछा है पहला असफल आक्रमण, तो असफल आक्रमण किया था विजयपाल ने। ठीक है, और इनका जो अभियान था भोट तिब्बत अभियान था, इस अभियान को जो असफल कहा था या असफल बताया था वो बताया था कवि देवराज ने। ठीक है, बलभद्रपाल ये पहला शासक था जिसने शाह की उपाधि धारण की, शाह की उपाधि धारण की। कल्याणपाल, ऐसा माना जाता है कि ये जयपाल का पुत्र था और सबसे पहले जो शाह की उपाधि इसने धारण की थी कल्याणपाल ने। लेकिन जो आयोग है और जो परीक्षा वाणी है ये हर बार बलभद्र शाह आंसर मानते हैं, इसलिए सर्वमत यही है कि बलभद्र शाह पहला शासक था जिसने शाह की उपाधि धारण की। सहजपाल इसके समकालीन अकबर था और इसके समय अकबर इसी इसके समय शिवालिक क्षेत्र में हुसैन खां टुकड़िया का भी आक्रमण होता है। इसके अलावा सहजपाल के समय ही अकबर क्या करता है, एक अन्वेषक दल भेजता है जो गंगा नदी है उसके स्रोत का पता लगाने के लिए। इसके अलावा सहजपाल को राजनीतिक चतुर और <clears throat> महाबली और विद्वानों का आश्रयदाता भी सहजपाल को कहा जाता है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न आपके पास है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही सुमेलित नहीं है? श्रीनगर में कालिका, ऑप्शन ए है श्रीनगर में कालिका मठ का निर्माण अजयपाल ने किया था, सही हो जाएगा। सरोला ब्राह्मण प्रथा शुरू की थी अजयपाल ने की थी, ये भी सही हो जाएगा। रघुनाथ मंदिर घंटा अभिलेख अजयपाल का नहीं, गलत हो जाएगा। जो ये घंटा अभिलेख है ये राजा सहजपाल का हो जाएगा। ठीक है, सहजपाल का हो जाएगा। अजयपाल के समकालीन उप्पूगढ़ का गणपति कप्पू चौहान था। टिहरी में उप्पूगढ़ पड़ता है और कप्पू चौहान एक वीर शासक था, इनकी स्मृति में यहाँ पे उप्पूगढ़ का मेला भी लगता है। ठीक है, तो इस प्रश्न में हमें बताना जो सही सुमेलित नहीं है तो ऑप्शन सी हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न आपके पास हो जाएगा, निम्नलिखित में से जहांगीर ने ज्योतिक राय की उपाधि किसे दी? ठीक है, तो जहांगीर ने ज्योतिक राय की जो उपाधि दी थी वो दी थी कवि भरत को। ठीक है, कवि भरत ने मानोदय काव्य, मानोदय काव्य नामक ग्रंथ लिखा। ठीक है, ये संस्कृत भाषा में है, संस्कृत भाषा में है। ये ऐसा माना जाता है कुछ समय जहांगीर के दरबार में भी रहे, जहांगीर दरबार में भी रहे और वहाँ पे ज्योतिषी के पद पे रहे, इसलिए जहांगीर ने इन्हें ज्योतिक राय की उपाधि दी। ठीक है, कवि देवराज ये प्रताप शाह के, प्रताप शाह के दरबारी कवि थे, इन्होंने गढ़वाल राज्य वंशावली नामक ग्रंथ लिखा। ठीक है, इसके अलावा गुरु शंकर है, इन्होंने वास्तु शिरोमणि, वास्तु शिरोमणि नामक ग्रंथ लिखा है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न आपके पास है, गोरखा व प्रद्युमन शाह के मध्य सत्रह सौ बयानबे ईस्वी में लंगूरगढ़ की संधि पर किस गोरखा सुब्बा ने भाग लिया था? ठीक है, तो सत्रह सौ नब्बे में इनका कुमाऊं पर अधिकार हो गया था। इक्यानबे में हर्षदेव जोशी ने गोरखों को प्रेरित किया कि आप गढ़वाल पर भी आक्रमण करो और इन्होंने गढ़वाल पर लंगूरगढ़ वाले क्षेत्र में आक्रमण कर लिया था। लेकिन इसी समय क्या हुआ, सत्रह सौ इक्यानबे में जैसे इन्होंने आक्रमण किया, गढ़वाली सेना ने इन्हें लंगूरगढ़ के पास एक साल तक रोके रखा। उसके बाद इस समय चीन का, चीन के द्वारा नेपाल पर अधिकार कर लिया, आक्रमण कर लिया जाता है। मजबूरन गोरखों को यहाँ पे प्रद्युमन शाह के साथ लंगूरगढ़ की संधि करनी पड़ती है और इस समय जो सुब्बा था वो हो जाएगा आपका अमर सिंह थापा। ठीक है, सत्रह सौ बयानबे में गोरखों और प्रद्युमन शाह के मध्य यह संधि होती है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न आपके पास है, किस गोरखा शासक के समय गुरु राम राय के महंत हर सेवक को हत्या के अपराध में कड़ाई द्वीप का सामना करना पड़ा था। ठीक है, तो इनकी जो न्याय व्यवस्था थी वो कोई संगठित न्याय व्यवस्था नहीं थी। हालांकि इन्होंने बिचारी नामक एक जज बनाया बनाया था और एक न्यायालय की स्थापना की थी, लेकिन फिर भी जो इनकी जो न्याय प्रणाली थी वो कुछ पारंपरिक प्रथाओं पर ही चलती रही। ठीक है, तो इसी प्रकार की एक प्रथा थी कड़ाई द्वीप। ठीक है, तो कड़ाई द्वीप में जो यहाँ के महंत हर्ष सेवक थे, इनको भी एक बार अपना मतलब इन पे आरोप लगाया गया था हत्या का, और उसके बाद इन्होंने अपनी परीक्षा दी थी। परीक्षा में इनके हाथ जल गए थे। हाथ जलने का मतलब होता है अपराध सिद्ध होना। ठीक है, तो इस प्रश्न का जो सही आंसर था वो था रणजोर सिंह थापा। ठीक है, रणजोर सिंह थापा इस समय सूबा थे। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न आपके पास है, गोरखा सैनिकों द्वारा जनता से मनमाने ढंग से कर वसूलने का नियम क्या कहलाता था? ठीक है, तो ये जो नियम कहलाता था ये बाली प्रथा कहलाता था। ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न आपके पास। ठीक है, गोरखा प्रशासन में राजपूत दासों को किस नाम से जाना जाता था? तो इस प्रश्न का जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका बी, ऑप्शन बी, खसिया। ठीक है, कठुआ अगर हम कहें तो कठुआ कहा जाता था गोरखों के समय ब्राह्मण दासों को, ब्राह्मण दासों को। ठीक है, कामी कहा जाता था गोरखों के समय शिल्पकर्मियों को। ठीक है, इसके बाद छेड़ा जो होता था ये दासी होती थी। ठीक है, अस्कोट में इनको विश्वा या सेवक कहा जाता था। ठीक है, विश्वा या सेवक कहा जाता था। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न आपके पास है, किस गोरखा शासक ने नेपाल की विस्तारवादी नीति का अनुसरण करते हुए पूर्व गोरखपुर में 200 गांवों पर अधिकार किया था? तो इस प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन बी। ठीक है, गोरखपुर में इन्होंने 200 गांवों पर अधिकार किया था। पृथ्वी नारायण शाह की अगर हम बात करें, पृथ्वी नारायण शाह की, तो इन्होंने, इन्हें हम आधुनिक नेपाल का निर्माता कहेंगे, आधुनिक नेपाल का निर्माता कहेंगे। ठीक है, नेपाल पहले छोटे-छोटे 24 रियासतों में बटा था, उन चौ इसलिए उसे चौबीसी कहा जाता था। पृथ्वी नारायण शाह ने उनका एकीकरण करके एक साम्राज्य के रूप में नेपाल की स्थापना की थी, इसलिए इन्हें आधुनिक नेपाल का निर्माता कहा जाता है। बहादुर शाह, रणबहादुर शाह जो ये थे, ये उस कुमाऊं में जब गोरखों का अधिकार हुआ था, कुमाऊं पर गोरखों का अधिकार हुआ था, उस समय नेपाल के राजा थे। और जो ये गीर्वाण युद्ध विक्रम शाह है या विक्रम सिंह या विक्रम शाह, इनके समय गढ़वाल पर, गढ़वाल पर गोरखों का अधिकार हुआ था। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है फिर, गोरखा काल में दो वर्ष के लिए कार्यमुख सैनिकों को किस नाम से जाना जाता था? ठीक है, तो जो गोरखा सैनिक थे ये दो नाम से जाने जाते थे, एक होता था जागरिया और एक होता था ढाकरिया। ठीक है, तो जो ढाकरिया होते थे ये <clears throat> कार्यमुख सैनिक होते थे, कार्यमुक्त सैनिक होते थे। और जो जागरिया होते थे ये सेवाकालीन, सेवाकालीन सैनिक होते थे, सेवाकालीन सैनिक होते थे। सुब्बा इनके प्रशासक होते थे कुमाऊं में। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न आपका, निम्न में से कौन सा कर गोरखा काल में फौजदार तथा सूबेदार को देय कर था? ठीक है, तो फौजदार और सूबेदार को जो देय कर था वो तिमारी नामक कर था। ठीक है, तिमारी नामक फौजदार और सूबेदार को इसमें देय कर था। इसके बाद अगला प्रश्न आपके पास है। ठीक है, अगला प्रश्न है, गोरखा काल में राजस्व का काम करने वाले कर्मचारियों को, कर्मचारियों के वेतन के लिए खस जमींदारों से कौन सा कर लिया जाता था? ठीक है, तो ये जो कर लिया जाता था ये था ऑप्शन सी अदनी दफ्तरी नामक कर लिया जाता था। अगर हम ऑप्शन ए की बात करें मेजबान, मेजबानी दस्तूर, तो ये नागरिक सुरक्षा के लिए लिया जाता था, नागरिक सुरक्षा के लिए लिया जाता था। जन्या शून्य अगर राज्य कर्मचारियों से, राज्य कर्मचारियों से टैक्स के संबंध में अगर आपने पूछ लिया तो आपसे जन्या शून्य कर लिया जाएगा। ठीक है, तो राज्य कर्मचारियों से अगर कोई टैक्स से संबंधित कोई बात पूछता था तो उसे जन्या शून्य कर लिया जाता था। और मौ कर ये प्रति परिवार से, प्रति परिवार से दो रुपये लिया जाता था, प्रति परिवार से दो रुपये मौ कर वसूला जाता था। ठीक है, और जो मेजबानी दस्तूर है ये नागरिक या जो <clears throat> प्रजा, प्रजा की सुरक्षा के लिए कर वसूला जाता था। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न आपके पास है। ठीक है, अगला प्रश्न है, किस गोरखा शासक के द्वारा उर्वरता की दृष्टि से गढ़वाल की भूमि को पांच भागों में बांटा गया था? तो इस प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन डी। ठीक है, हस्तीदल चौतरिया, इसने क्या किया? इसने तकाबी ऋण दिया, कृषकों के पक्ष में इसने कार्य किया, तकाबी ऋण दिया। रणजोर सिंह थापा, इसमें मौलाराम की विशेष कृपा थी, इसे मौलाराम ने दानवीर कर्ण की उपाधि दी थी, दानवीर कर्ण की उपाधि दी थी। इसने प्रशासन के संचालन हेतु सभा मंडली की स्थापना की। ठीक है, और आचार्य और बिचारी नामक पदों का भी सृजन किया। ठीक है, इसके बाद अगला प्रश्न आपके पास है, किस गोरखा सूबा सैनिकों को वेतन के स्थान पर प्रांत देने की प्रथा प्रारंभ की थी? ठीक है, तो प्रांत देने की जो व्यवस्था की थी ये आपकी की थी ऑप्शन ए चौतरिया बमसा ने। ठीक है, ये अंतिम सूबा था कुमाऊं का, और इसने क्या किया था, डाक चौकियों की स्थापना भी की थी, डाक चौकियों की स्थापना की थी। प्रति हफ्ते जो अल्मोड़ा से जो नेपाल डाक भेजी जाती थी उसके लिए इन्होंने डाक चौकी की भी स्थापना की थी। अमर सिंह थापा गढ़वाल के पहले प्रशासक थे और इन्हें नेपाल सरकार के द्वारा काजी की उपाधि भी दी गई थी, और काजी की उपाधि नेपाल सरकार द्वारा दिए जाने वाली सर्वोच्च उपाधि थी। ठीक है, रणजोर सिंह थापा, अमर सिंह थापा के बाद प्रशासक बनते हैं, ठीक है। इन्हें मौलाराम ने दानवीर कर्ण की उपाधि दी, दानवीर कर्ण की उपाधि दी थी। और रणबहादुर शाह इनके समय पे, ये जब नेपाल के राजा थे तो इस समय कुमाऊं पर गोरखों का अधिकार हो गया था, कुमाऊं पर गोरखों का अधिकार हो गया था। और अगर हम गढ़वाल की बात करें तो गढ़वाल में गीर्वाण युद्ध विक्रम शाह, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है आपका, किस गोरखा सेना नायक को नेपाल राजदरबार ने 1804 से 1815 तक काली से सतलुज प्रदेश तक के विजित क्षेत्र को सर्वोच्च न्यायाधीश नियुक्त किया था? ठीक है, तो इस प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन सी अमर सिंह थापा। अमर सिंह थापा जैसे ही यहाँ पे प्रशासक नियुक्त हुए तो इनका जो अधिकांश समय बीता था वो कांगड़ा दुर्ग और हिमाचल प्रदेश वाला जो क्षेत्र है, इस क्षेत्र को जीतने के लिए इस इनका अधिकांश समय बीता था। ठीक है, इन्हें काजी की उपाधि से भी सम्मानित किया गया था और इन्हें सर्वोच्च न्यायाधीश भी नियुक्त किया गया था इस क्षेत्र का। इसके बाद जो रणजोर सिंह थापा है उनको यहाँ पे सूबा बनाकर या प्रशासक बनाकर भेजा जाता है। ठीक है, तो ये आज 50 प्रश्न थे। इसके बाद जो अगले 50 प्रश्न हैं वो <clears throat> कल आपके सामने होंगे। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।